কথা বলবো একেবারে আহ, কেন্দ্রীয় শিশু সুরক্ষা কমিশনের যিনি চেয়ারপারসন তিনি রয়েছেন আমার সঙ্গে। सर आज अ, सुबह से आप आए हैं कलकत्ता में अ, जहाँ जगह क्या क्या हुआ सर क्या देखे?
देखिए, आज सवेरे से हम लोगों ने बच्चे के माता पिता से बात करने के लिए हम तिलजला गए। वहाँ पर हमको बात नहीं करने दी गई बच्चे के माता पिता से। जबरन वहाँ पे कमरे में घुस के स्टेट कमीशन के चेयरपर्सन ने बदतमीज़ी की, चिल्ला चोट की और फिर हम वहाँ से, चूँकि वहाँ का माहौल ख़राब ना हो इसलिए निकल के आए। हमने अपने लाइजन ऑफिसर से कहा कि किसी दूसरी जगह पे हमारी उनसे बातचीत कराने की व्यवस्था करें, तो उन्होंने बोला कि आप तिलजला थाने में बात कराएंगे। हम तिलजला थाने आ गए। तिलजला थाने में हम बैठे, हमने आईओ से बात की, हमने डॉक्टर से बात की, तो उसके बाद उन्होंने बोला कि आपको दूसरे कमरे में लेके चलेंगे, वहाँ बच्चे के माता पिता से बात करेंगे।
कभी ऐसा ऐसा होता है कि एक कमीशन की सेंट्रल कमीशन की सदस्य बात कर रहे हैं उस समय स्टेट की कोई टीम अ, अंदर में घर में आ गए ये हो सकता
कभी ऐसी बदतमीज़ी कभी किसी ने नहीं की जिस तरह की बदतमीज़ी ये लोग करते हैं, और ये कुछ ना कुछ छुपाना चाह रहे थे इस घटना में। डेफिनेटली बात तो ये है।
उस, उसके बाद क्या हो उसके बाद
उसके बाद बच्चे के माता पिता से जब हम लोग बात कर रहे थे तो हमको ये ध्यान में आया कि मेरे दाहिनी तरफ दो कैमरे लगाए गए हैं, छुपा कर लगाए गए थे, और उन कैमरों के माध्यम से रिकॉर्डिंग की जा रही थी हमारी पूरी बातचीत की, हमारी पूरी प्रक्रिया की। तो हमने वहाँ का जो बिस्वाक मुखर्जी करके इंचार्ज था उसको बुला के कहा कि भाई ये क्यों कर रहे हो, तो उसके पास कोई उत्तर नहीं था। उसने बोला कि मेरे मैं, मेरे अधिकारियों ने मुझसे कहा है कि यहाँ पे सब रिकॉर्ड होगा। मैं कहता तो हमको बताना चाहिए, आप राइट टू प्राइवेसी हमारा ब्रीच नहीं कर सकते, आप ऐसे किसी माता पिता की रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते जिनके बच्चे पॉक्सो की विक्टिम हो, ये कानून के ख़िलाफ़ है। हम ये रिकॉर्डिंग लेके जाएंगे, आपके अधिकारियों से बात करेंगे, उनको देंगे। तो वो बोला कि नहीं, हम आपको ये नहीं ले जाने देंगे। मैं कहा नहीं, आप हमें नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि ये तो ये तो कानूनन आपने गलत किया ना। अब ये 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 जो रिकॉर्डिंग है,
आपको अ, यहाँ पर थोड़ा रोकेंगे। ए, इस राज्य की जो पुलिस अधिकारी है अ, हम लोग देखे उस पुलिस अधिकारी का अ, जो अ, जामा है अब, वहाँ पर एक बॉडी कैम रहता है। वहाँ पर बॉडी कैम अ, जो ड्रेस में रहना चाहिए वो तो घर में था। कोई प्लान था क्या जो एक सेंट्रल टीम आएंगे उससे बात रहेगा, ऐसा कोई प्लान था?
ये प्लान ही था, क्योंकि हम पहले दूसरे कमरे में थे, हमको इस कमरे में लाकर बिठाया गया और वो कुर्सियां पहले से सेट करके रखी हुई थी, कैमरा भी सेट, दो कैमरे सेट थे, बॉडी कैम बॉडी की बजाय वहाँ पे रख के सेट किया गया था कि हमारी पूरी की पूरी जो प्रोसेस है इंक्वायरी की उसको रिकॉर्ड कर लें।
उस कैमरे में कैमरा भी सेट है।
हमको इस बात का ख़तरा था कि इस बच्चे की जो आइडेंटिटी है वो इस रिकॉर्डिंग के माध्यम से डिस्क्लोज हो जाएगी और ये तो पॉक्सो का वायलेशन होगा, इसलिए हम उसको लेके आना चाहते थे। तो हमारे साथ मारपीट की और वो कैमरा हमसे छीन लिया गया।
पुलिस कई सारी चीज़ों को इसमें छिपा रही है।
कौन कौन आपको मारा?
हमको बिस्बाक मुखर्जी जो वहाँ का ऑफिस इंचार्ज था उसने मेरे साथ मारपीट की, उसके साथ सात आठ और पुलिस वाले थे जिनके नाम मैं नहीं जानता हूँ।
ये जो थाने पे हुआ, इस बारे में आप रिपोर्ट करेंगे सेंट्रल में?
हाँ, डेफिनेटली ये तो किसी भी आयोग के अध्यक्ष के साथ होना गलत है और इसका अंदेशा हमको कल से था। कल हमने यहाँ के चीफ सेक्रेटरी को, डीजीपी को और होम सेक्रेटरी को ये निवेदन भेजा था कि हमारे साथ मारपीट हो सकती है, अनहोनी हो सकती है, आप हमारी सुरक्षा की चिंता करें। उन्होंने तो पुलिस से ही पिटवा दिया हमको। तो बच्चों के साथ होने वाले अन्याय के खिलाफ अगर बात करेंगे तो ये पीटेंगे, ये आवाज़ को दबा देना चाहते हैं।
अब तो इन्वेस्टिगेशन जो रिपोर्ट देखे है, बात किए है आईओ से, क्या क्या देखे, कहाँ पर खामियाजा है?
देखिए, पुलिस 12 बजे ये बात समझ चुकी थी कि बच्ची बिल्डिंग के बाहर नहीं गई, क्योंकि सीसीटीवी फुटेज जो देखे गए थे 12 बजे तक सारे सीसीटीवी रिट्रीव कर लिए गए थे और बच्ची कमरे के बाहर नहीं गई थी, माता-पिता भी जानते थे, पुलिस भी जानती थी। लेकिन पुलिस इस इंतज़ार में कि डीडी एंट्री पहले हम कराएंगे उसके बाद सर्च करेंगे बिल्डिंग को, और डीडी एंट्री पुलिस ने नहीं कराई रात में साढ़े छः बजे तक। जब पुलिस सुबह नौ बजे अपने रोजनामचे में लिख रही है कि माँ आई, उसने रिपोर्ट लिखवानी चाहिए, लेकिन फ़ोटो लेके नहीं आई थी, ये डीजीपी ने हमको बताया है। अब फ़ोटो के बारे में जब हमने माता-पिता से पूछा तो उन्होंने कहा फ़ोटो तो हमारे पास था और फ़ोटो तो हमने जो है खुद दिया है, मोबाइल में सबको दिखाया है, तो ऐसी तो कोई बात हुई ही नहीं। साढ़े छः बजे तक इन्होंने वेट किया, साढ़े नौ बजे जो है डेड बॉडी ये निकाल के लाए हैं। अगर ये दिन में बारह बजे चाहते तो बच्ची को जिंदा निकाल लेते। अपनी इस गलती को छुपाने के लिए ये आयोग के चेयरमैन को मार रहे हैं कि उनकी ये गलती उजागर ना हो जाए।
कुछ ना कुछ छुपा सर, छुपा रहे ये लोग।
देखिए, ये आदमी एक पीडोफाइल था, बच्चों का यौन शोषण करने वाला था। इसको सज़ा तब मिलेगी जब ये बात आप अदालत में सिद्ध कर पाएंगे। इन्होंने अभी तक आसपास के बच्चों के बयान नहीं लिए हैं, उसके एम्प्लॉयर से उसका पुलिस वेरिफिकेशन तलाश नहीं किया है, इन्होंने पॉक्सो की किसी भी प्रक्रिया का पालन नहीं किया है।
आप एनसीपीसीआर का चेयरपर्सन है, हर राज्य में जाता है, ऐसा कोई देखा है जो टीम जाते हैं थाने पे लेकर उससे मार पीट होता है, मारता है, ऐसा कोई देखा है किसी राज्य में?
नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। पश्चिम बंगाल की स्थितियां बेहद चिंताजनक हैं। होम सेक्रेटरी को लिखने के बावजूद उनकी मातहत पुलिस ने मेरे को थाने में पीटा है, ये बात बहुत गलत है।
इस राज्य के जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं वो कर सकते हैं इस मामले का जांच?
ये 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 पुलिस जो जांच कर रही है ये इस, इस आरोपी को फांसी नहीं दिला पाएगी, बिल्कुल नहीं दिला पाएगी।
ये जो आपके ऊपर हुआ हमला हुआ, थाने पर हमला हुआ, जिस पुलिस को आप पहले से बोल रहे थे जो मेरा सिक्योरिटी दो, उस लोगों ने पीट पाए।
मैं होम सेक्रेटरी को निवेदन करके सिक्योरिटी मांग रहा हूं और होम सेक्रेटरी की पुलिस मुझे पीट रही है। इससे ज़्यादा बुरी स्थिति नहीं हो सकती, वो भी तब जब हम बच्चों के लिए न्याय की उम्मीद करते
आपके सिक्योरिटी में जो पुलिस अधिकारी थे, आप दिल्ली पे जाकर जो आईएएस आईपीएस ऑफिसर थे उसके बारे में डीओपीटी में अभियोग करेंगे?
जहाँ जहाँ जो जो लिखा जाना है वो सब किया जाएगा। मेरी लीगल टीम काम कर रही है इस पर।
आपका जो रि, आप रिपोर्ट तैयार करेंगे उस रिपोर्ट में इस जो, जो घटना घटी यहाँ पर जो विजिट किया सब उल्लेख है।
हाँ, सारी बात लिखेंगे, सारी बात लिखेंगे।
আমরা কথা বলছিলাম শিশু অধিকার সুরক্ষা কমিশনের যিনি চেয়ারপারসন প্রিয়াঙ্ক কানুনগো, তিনি জানালেন যে এই ধরনের ঘটনার ক্ষেত্রে এই ইনভেস্টিগেশন এজেন্সি কোনোভাবেই তদন্ত করতে পারে না, একটি নিরপেক্ষ সংস্থাকে দিয়ে তদন্ত করতে হবে। ক্যামেরায় অপূর্ব দেবনাথের সঙ্গে অয়ন শর্মা, calcutta news, কলকাতা।